Welcome you all on India's largest online educational platform that is Gradeup. सभी लोगों का स्वागत है gradeup के प्लेटफॉर्म पर और मुझे आप सभी लोग जानते ही हैं, मेरा नाम है Bhanwar Singh Sirohi और आज हम बात करने वाले Shekatkar Committee के बारे में। आप सभी जानते हैं अभी हाल फिलहाल में ही जो है आपका Shekatkar Committee इसके बारे में जो है कुछ चर्चाएँ चली हैं और ऑलरेडी आप, आपको पता है कि जो है ऑलरेडी जो है राजनाथ सिंह जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर है, he has approved for you know uh, going away with the uh, about uh, 9000 post in MES, that is Military Engineering Services. तो अल्टीमेटली आज हम बात करने वाले लेफ्टिनेंट जनरल डीबी के Shekatkar Committee के बारे में, उसके रिकमेंडेशंस के बारे में। देखना यह है कि कौन-कौन हमारे साथ लाइव हो चुका है। जल्दी से आप लाइव आ जाइएगा और आज के हम टॉपिक के बारे में फिर डिस्कशन करते हैं। Aishwarya Mukherjee, good day to you too. Bhavesh जय हिंद। और कौन-कौन हमारे साथ लाइव है जल्दी से आप कमेंट कीजिएगा और मेरे को बताइएगा जो जो हमारे साथ लाइव आ चुका है। प्लीज uh, आप कमेंट करते रहिए और मेरे को बताते रहिए that you are live on the platform. Nitin hi, alright, चलिए, uh, तो जो जो हमारे साथ लाइव हो चुके हैं मैं आपको बता दूँ कि आज हम बात करने वाले हैं, today will be talking about Shekatkar Committee और ऋषि ठाकुर गुड आफ्टरनून। उसके गाइडलाइंस और जो रिकमेंडेशंस है उनके बारे में बात करेंगे। आपको पता ही है army reforms, arm forces reforms के लिए ये कमेटी जो है इसको सेटअप किया गया था। This committee was setup for arm forces reforms और आर्म फोर्सेस में बहुत सारे रिफॉर्म्स को इसने सजेस्ट किया। There were about 99 recommendations जो कि इसकी एक्सेप्ट की गई और जिनको जो है माना गया। और अगर हम बात करते हैं तो there are about 99, लेकिन हमें 99 रिकमेंडेशंस नहीं देखनी है, हमें सिर्फ इंपॉर्टेंट वंस देखनी है। For the purpose of your examination we just have to go through the important ones. जो इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशंस जो हमारे की गई हैं उन इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशंस को हम एक बार देखेंगे। ऋषि ठाकुर गुड आफ्टरनून। और कौन-कौन हमारे साथ जुड़ चुके हैं? Jagriti Prajapati good afternoon, Devesh Yadav hello and good morning, Aakriti Rathore और सब हंसो, बिल्कुल जय हिंद। ठीक है, तो सब हंसो और सबको हंसाते रहो। सहायक Vishwas hello and good morning and और बाकी जितने भी लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं जल्दी से आप लोग जो है लाइव आ जाइएगा और हमारा सेशन जो है वो शुरू होने वाला है। Will be starting of this session. और सहायक विश्वास गुड आफ्टरनून। ठीक है, हमारा जो सेशन है वो हम शुरू करने वाले हैं और जितने भी लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं एक बार सेशन को जरूर लाइक कर दीजिएगा। ऑलराइट, लाइक द सेशन, एक बार सेशन को लाइक कर दीजिएगा और फिर हम आगे चलते हैं। हमारे सेशन के बारे में हम बात करते हैं। चंद्रशेखर बासक गुड आफ्टरनून। ऑलराइट, चलिए हम बात करते हैं। हम जैसा कि मैंने आपको बताया we are talking about the lieutenant general DB Shekatkar committee के बारे में हम बात कर रहे हैं और मैंने आपको बताया आर्म फोर्सेज में रिफॉर्म्स के लिए, to reform the arm forces, ये हमारी जो कमेटी है इसका सेटअप किया गया था। It was setup under previous जो डिफेंस मिनिस्टर थे लेट मिस्टर मनोहर पर्रिकर, उनके अंडर में इसका सेटअप किया गया था और बाद में इसने अपनी रिपोर्ट्स दी और उसके accordingly there were about 99 recommendations जिसको हमने माना था। <clears throat> Prashant Sharma good afternoon, Abhishek Mehta जय हिंद।
ऑलराइट, एंड जय हिंद, uh, शिवांग। चलिए बात करते हैं अब हम, uh, एक छोटा सा बैकग्राउंड देख लेते हैं। Right from the starting of the independence, जब हमारा भारत आजाद हुआ तब से ही, उसके बाद से ही ये, uh, जो है हमारी, uh, जो बात है ये चलने लगी कि हमें जो है आर्म फोर्सेस का जो रिफॉर्म है उसमें जो चेंजेस है वो लाने चाहिए आर्म फोर्सेस को और अच्छा बेहतर बनाने के लिए। ऑलराइट, लेकिन, uh, गुड आफ्टरनून प्रशांत, अभिषेक मेहता जय हिंद, तन्मय जय हिंद and Ryan good afternoon. Alright, Ayush Jha good afternoon. Alright, तो जब हम बात कर रहे हैं आपका इनिशियली जब हमारा देश आजाद हुआ तो उसके बाद से ही ये बात होने लगी, लेकिन, अ, जब तक हम, अ, सिनो इंडियन वॉर यानी कि that is, uh, Indo China war जो हुई थी 1962 में, तब तक इसके ऊपर कुछ खास ध्यान नहीं दिया गया। There was, uh, not much attention that was paid to arm forces reforms, uh, till 1962। लेकिन 1962 की वॉर के बाद जो इंडो चाइना वॉर थी उसके बाद फिर, अ, ये जो है आपका जो रिफॉर्म्स है, रिफॉर्म्स करने के लिए डिफेंस को रिस्ट्रक्चर करने के लिए पूरा मैकेनिज्म उसको जो है उसके ऊपर चेंजेस, अ, लाने के लिए ये हमारा फोकस जो है होने लगा। और इसके लिए बहुत सारी चीजें हमारी की गई, जैसे for example defence plan roll out किया गया। डिफेंस प्लान रोल आउट किया गया इन 1964 टू 69, ये हमारा डिफेंस प्लान था। और इससे जो है आपकी जो डिफेंस रिक्वायरमेंट्स है उनको और अच्छा करने के लिए ये प्लान जो है वो लाया गया। Later on a planning cell was created in 1965। एक प्लानिंग सेल यानी कि एक योजना सेल जो है वो बनाया गया था under Ministry of Defence, so that आपका, अ, प्रॉपर प्लानिंग के साथ हम जो है डिफेंस को रिस्ट्रक्चर कर सके, जो हमारा आर्म फोर्सेस है उन, उनमें रिस्ट्रक्चरिंग किया जा सके। And again in 1969 to 74 again a defence plan was rolled out and it was roll on plan. अब रोल ऑन प्लान क्या होता है? देखिए दो तरीके के प्लान्स होते हैं, एक होता है टाइम बार्ड प्लान होता है और एक रोल ऑन प्लान होता है। अब अल्टीमेटली रोल ऑन प्लान क्या होता है? रोल ऑन प्लान होता है जिसमें कि आपका जैसे फॉर एग्जांपल, अ, कोई भी हम, अ, बात करते हैं, जैसे किसी भी चीज की हम बात करते हैं, जैसे, अ, फॉर एग्जांपल कोई भी फंड ले लेते हैं, जैसे आपका रोड इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए हम फंड ले लेते हैं, hun-, 100 crore was given to road infrastructure. अब एक, अ, फाइनेंशियल ईयर में उसमें आपका जो है 100 करोड़ में से सिर्फ 50 करोड़ आपका जो है वो यूज किया गया। अल्टीमेटली 50 करोड़ जो बचता है वो वापस जो है वो ट्रेजरी में जमा हो जाता है। It, it again you know gets deposited into treasury, वो ट्रेजरी में जमा हो जाता है। और, अ, yes Mukund, it is also running on in the app also, ठीक है। अ, तो ये आपका ट्रेजरी में जमा हो जाता है। तो रोल ऑन प्लान क्या होता है, जिसमें हम पैसा वापस जमा नहीं करते हैं, उसको आगे के लिए हम यूज करते रहते हैं, ठीक है। तो that is not, you know, it is not, uh, submitted again to the government of India, वो आपका वापस रीसबमिट नहीं होता, उसको हम रोल ऑन प्लान कहते हैं। और 1969-74 में जो है ये आपका दोबारा से डिफेंस प्लान लेकर आया गया ताकि आपके जो डिफेंस रिक्वायरमेंट्स हैं वो डिफेंस रिक्वायरमेंट्स, uh, वो आपके शुरू किए जा सके। देन उसके बाद फिर नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं तो इन नाइनटीन नाइंटीज, नब्बे के दशक में कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी या सीसीएस जिसको हम कहते हैं, दैट वाज क्रिएटेड। सीसीएस को क्रिएट किया गया, कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी को क्रिएट किया गया। And later on in 1998 national security council NSC was also created.
और इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो इंटीग्रेटेड डिफेंस हेडक्वार्टर जो है वो आपका क्रिएट किया गया, IDS headquarter that is integrate, integrated defence staff headquarter, इसको एस्टैब्लिश किया गया दिल्ली में 2001 में। तो अगर हम देखते हैं तो these are the reforms, these were the reforms जो कि आपके ब्रॉटअप किए जा रहे थे। आप सभी जानते हैं 1999 में there was a Kargil war. Kargil war के थ्रू हमारा जो है देश, वो आपका कारगिल वॉर उसने लड़ी हमारे देश ने पाकिस्तान के साथ। और 1999 के बाद जो है आपका कारगिल वॉर रिव्यू कमेटी या कारगिल रिव्यू कमेटी का गठन किया गया। Kargil review committee also gave lots of the you know lots of recommendation, लेकिन उन रिकमेंडेशंस पर कार्य नहीं किया गया। लेटर ऑन अगर हम बात करते हैं तो बाद में अगर हम बात कर रहे हैं तो आपका बाद में जाकर, ठीक है, अगर हम बाद में कहते हैं तो बाद में जाकर जो है आपका अब फिलहाल जो है उसके बाद फिर आपका जो है रिफॉर्म्स के ऊपर ये ध्यान दिया जाने लगा। जब से आपका चेंजेस हुए, we had the regime change और जो है नरेंद्र मोदी आपके सत्ता में आए तो उन, उसके बाद जो है डिफेंस के ऊपर उसको रिफॉर्म्स लाने के लिए उनके उसमें आ, आपका जो है और अच्छा चीज करने के लिए, ठीक है, उसको और बेहतर बनाने के लिए अगर हम बात कर रहे हैं तो सभी चीजों को जो है आगे गो थ्रू करने के लिए रिफॉर्म्स जो है वो आपके चाहने लगे कि आपका जो डिफेंस फोर्सेस है उसमें रिफॉर्म्स किए जाने चाहिए। और reforms they are required, they are required because of lots of dimensions, lots of dimensions are there. बहुत सारी चीजें हैं जिनकी वजह से हमारे पूरे डिफेंस स्ट्रक्चर में आपके रिफॉर्म्स जो है वो आने चाहिए, ठीक है। तो अल्टीमेटली जो प्रॉब्लम्स हैं या फिर जो चीजें आप अगर यहाँ पर देखते हैं हमारे देश के साथ, हमारे जो कंट्री है, हमारी कंट्री के साथ, हमारे पूरे आर्म फोर्सेस के सामने कुछ चुनौतियाँ हैं या कुछ चीजें हैं जो हमारे सामने खड़ी हुई जिनकी वजह से जरूरी है कि आज आर्म फोर्सेस को रिफॉर्म किया जाना चाहिए। There has to be a reform in the arm forces. और सबसे पहले आपका geopolitics of South Asia, geopolitics of South Asia मतलब आपका जो दक्षिण एशिया है उसमें जो जियोपॉलिटिक्स है, अल्टीमेटली आप अगर आज देखते हैं today when you see after the you know after when the world war second ended, when world war second ended what happened was कि पूरा जो विश्व है वो एक कोल्ड वॉर में चला गया, एक कोल्ड वॉर में चला गया जहाँ पर दो हमारे पास we had the two poles, एक, एक आपका जो है रशिया था और दूसरा वाज दी अमेरिका। अल्टीमेटली 1990s में ये हुआ कि रशिया जो है वो बाइफर्केट हो गया। रशिया बाइफर्केट होने के बाद there was only single super power जो कि आपका बच गया एंड that was USA. अब यूएसए जो है वो आपका आके मतलब ultimately there was USA that was the power, और उसकी काउंटर पावर के लिए आप अगर देखते हैं तो आपका China, China rose into the power, ठीक है। अब चाइना जो है वो आपका धीरे धीरे सुपर पावर बनने की कोशिश करने लगा and for that, for that to counter the China, to counter the China, US thought that South Asia is the best way possible जहाँ से कि आपका चाइना को काउंटर किया जा सकता है। So ultimately when we are talking about the Cold War era, after the Cold War era, China emerged as a big super power, ठीक है। And ultimately US thought that South Asia is the one particular hotspot from where the rising aspirations of the China can be kept into check. Ultimately इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद धीरे-धीरे आपका साउथ एशिया जो है वो आपका पूरे वर्ल्ड, अ, मैप पर छाने लगा। अल्टीमेटली, अ, यूएसए जो है, यूएसए का जो पूरा आपका अगर हम बात करते हैं आपका पूरा जो उसका ध्यान है, ध्यान वो आपका साउथ एशिया की तरफ गया, दक्षिण एशिया की तरफ गया। और उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो दक्षिण एशिया में आपका जो जियोपॉलिटिक्स है उसके ऊपर जो है, अ, आप आज अगर देखते हैं तो जो, अ, जियोपॉलिटिक्स मतलब ज्योग्राफी से रिलेटेड जो पॉलिटिक्स है, आपका इंडियन ओशन है, we have the Indian Ocean जो कि आपका सबसे इंपॉर्टेंट रूट है। इंडियन ओशन अगर हम बात करते हैं, इंडियन ओशन के ऊपर, अ, बहुत सारी चीजें चल रही हैं, आपको पता ही है China is planning string of pearls, इसके अलावा one belt one road initiative भी लेकर आ रहा है चाइना, ठीक है। So Indian Ocean and the complete South Asia, वहां की अगर हम जियोपॉलिटिक्स की बात करते हैं तो जो है आप अगर यहां पर देखेंगे तो पूरी कंप्लीट जियोपॉलिटिक्स वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और ऐसे में ये जरूरी है कि इंडिया अपनी पावर को एजर्ट करता रहे, ठीक है, India's power should be asserted. उसके बाद फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं तो we, uh, the border disputes that are among the neighbouring nations, specially of India. India के पाकिस्तान के साथ बॉर्डर डिस्प्यूट्स हैं, चाइना के साथ डिस्प्यूट है। अभी आपको पता ही है, अभी दो दिन पहले ही चाइना के साथ बॉर्डर स्कर्मिशेस हुए थे and you know the Chinese, uh, troops they were in line to line with the Indian troops. तो अल्टीमेटली आप अगर बात करते हैं तो बॉर्डर डिस्प्यूट्स हैं जिनकी वजह से आपके रिफॉर्म्स indian army में रिफॉर्म्स किए जाने चाहिए। Then when we talk about cross border and Pakistan backed terrorism, that is very very important. And आपको पता ही है अभी हाल फिलहाल में ही we have lost, uh, so many, uh, आप soldiers, we have lost so many soldiers because of the terrorism. साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं बहुत सारे हमारे जो जवान हैं वो शहीद हुए हैं सिर्फ इसी वजह से, आपके आतंकवाद की वजह से। तो इसके लिए जरूरी है कि हम जो है आपका रिफॉर्म्स वो लेकर आए। इसके अलावा we do not have any integrated structure to oversee battlefield management. जब हम कंप्लीट बैटलफील्ड की बात करते हैं, जब हम एक वॉर की बात करते हैं, तो वॉर में हमारे पास एक कंप्लीट इंटीग्रेटेड स्ट्रक्चर रही है। We do not have any kind of integrated structure. सभी आपकी जो सेनाएं हैं, चाहे वो वायु सेना हो, थल सेना हो या नौसेना हो, all these, uh, you know, all these forces they work in solitary, ठीक है, ये आपकी अलग-अलग कार्य करते हैं। तो एक इंटीग्रेटेड मैकेनिज्म नहीं है, एक जो है कंप्लीट इंटीग्रेटेड स्ट्रक्चर नहीं है जहां से कि आपका पूरा बैटलफील्ड वो मैनेज किया जा सके। साथ ही साथ अगर आप, आप अगर कमांड्स की बात करते हैं तो बहुत सारे कमांड्स आपके ऐसे हैं, we have the commands which are you know dispersed at a very, uh, great distance. जो कमांड्स है, जैसे फॉर एग्जांपल आप ईस्ट की कमांड की बात करते हैं तो ईस्टर्न कमांड में विशाखापट्टनम में we have the naval eastern command, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो आपका वेस्ट बंगाल बहुत दूर पड़ता है वहां से, and we have a very you know, uh, distances, there are great distances between the command structures of all the three forces. जितनी भी तीनों फोर्सेस हैं उनके बीच में जो कमांड स्ट्रक्चर्स है उनमें काफी डिस्टेंस जो है वो आपको यहां पर देखने को मिलता है, ठीक है। इसी के साथ साथ अगर हम बात करते हैं तो we do not have any institutional mechanism for sharing of the information between the civil and defence officers. जो हमारे सिविल और डिफेंस ऑफिसर्स हैं, जो हमारे जो सिविलियन ऑफिसर्स है and the defence officers, they do not have the method of sharing the information. Also there are there are the other arenas also, there are the other you know susceptibilism also between you know the both the officers regarding the sharing of the information. तो दोनों के बीच में आपके जो सिविल ऑफिसर्स होते हैं, साथ ही साथ जो आपके जो uh, जो आपके सिविल के साथ साथ जो आपके डिफेंस ऑफिसर्स है, इनके बीच में कोई भी एक इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म नहीं है जिसके थ्रू आपका इंफॉर्मेशन शेयर हो सके। Then the budgetary allocation, it is very less. When we talk about the budgetary allocation, it is less than 2% of the GDP. आपका जो कंप्लीट जीडीपी है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट या फिर सकल घरेलू उत्पाद जो है, उसका केवल 2% से भी कम हम जो है अपना बजट में इस्तेमाल करते हैं आर्म फोर्सेस के लिए। तो बजटरी एलोकेशन काफी कम है। We have the outdated war machinery. आज भी हम सोवियत एरा की मशीनरीज को यूज कर रहे हैं। आप अगर देखेंगे तो we have the outdated war machinery. Most of the machineries, uh, the, the war machinery, whether it is aeroplanes, uh, the fighter jets, the submarines, or any kind of the machineries that we are using, they are mostly war, uh, you know, outdated. काफी पुरानी जो है हमारी पूरी वॉर मशीनरीज हो चुकी है। ऑलराइट, इसी के साथ साथ अगर हम बात करते हैं तो आपका ब्यूरोक्रेटिक इनएफेक्टिवनेस जो है वो आपका that has taken hold of the ordnance factories. Ordnance factories, they are responsible for making of the weapons and arms and ammunitions. So, तो ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज में आपके आर्म्स एंड एम्यूनिशन बनते हैं और आर्म्स एंड एम्यूनिशंस जो है ये आपके ब्यूरोक्रेटिक uh, आपके जो ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज है वहाँ पर बनाए जाते हैं। और वहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पर ब्यूरोक्रेटिक इनएफेक्टिवनेस है, यानी कि वहाँ पर सही तरीके से कार्य नहीं हो पाता है और वहाँ पर वो लोग जो है आज भी एक कॉलोनियल एरा के एक माइंडसेट में जी रहे हैं, जिसकी वजह से ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज की जो इफेक्टिवनेस है वो प्रॉपर इफेक्टिवनेस नहीं आ पाती है। साथ ही साथ अगर हम बात कर रहे हैं when we talk about the research and development, R and D की अगर हम बात करते हैं तो we lack in research and development. Ultimately we do not have the facilities. सिर्फ कुछ ही फैसिलिटीज है जो कि आपका रिसर्च एंड डेवलपमेंट में लगी हुई है, जैसे for example we have DRDO, DRDO की और बहुत सारी आपकी विंग्स हैं, ठीक है, जो कि आपका रिसर्च एंड डेवलपमेंट कर रही है। बट इन प्राइवेट सेक्टर, अगर हम प्राइवेट सेक्टर की बात कर रहे हैं तो प्राइवेट सेक्टर में प्रॉपर रिसर्च एंड डेवलपमेंट जो है वो नहीं हो पाता है। So ultimately these are the things that require the reforms to be uh, inducted into Indian Armed Forces. इन्हीं सभी वजहों की वजह से ये जरूरी है कि हमारे जो भारतीय uh, सेनाएँ हैं उनके अंदर जो है आपका रिफॉर्म्स किए जाने चाहिए, उनके अंदर जो है आपका uh, नए रिफॉर्म्स लाए जाने चाहिए। अब अगर हम बात करते हैं इसमें तो ultimately when we talk about this, alright, तो इसमें जब हम बात कर रहे हैं आपका Shekatkar Committee की, तो Shekatkar Committee की आज हम बात कर रहे हैं और ये it was it is a very important committee जो कि आपका आर्म फोर्सेस में रिफॉर्म्स के लिए कॉन्स्टिट्यूट की गई थी। It was constituted by late Mr. Manohar Parrikar, who, who was the then uh, defense minister, and uh, this was this was complete 11 member committee of experts. 11 सदस्यों की एक पूरी समिति बनाई गई थी and the chairman was Lieutenant General retired DB Shekatkar. The objectives for this committee was, इसके जो आपके उद्देश्य थे, उद्देश्य की अगर हम बात करते हैं तो इसमें आप देखेंगे तो उद्देश्य क्या है, इसमें आप देखेंगे तो सबसे पहले आपका to recommend measures to enhance capability of arm forces, यानी कि जो हमारे जो Armed Forces है, हमारे जो सशस्त्र बल है, उनकी जो कैपेबिलिटी है, उनकी जो कैपेबिलिटी है उसको और इंक्रीज करना और उसको और आगे तक लेके जाना। साथ ही साथ to balance, rebalance the expenditures on arm forces. अगर हम बात करते हैं एक्सपेंडिचर की, तो जो हमारा जो खर्च होता है Armed Forces पर, सशस्त्र सेनाओं पर, ठीक है, तो अल्टीमेटली अगर हम बात करें आपका सशस्त्र सेनाओं पर जो हमारा एक्सपेंडिचर हो रहा है वो दो तरीके से होता है। एक तो हमारा नॉर्मल रेवेन्यू होता है। देखिए जब हम एक्सपेंडिचर की बात करते हैं, when we talk about expenditures, so expenditure can be of two type. It can be capital expenditure and it can be revenue expenditure. ठीक है, दो तरीके के एक्सपेंडिचर्स हो सकते हैं। Capital is long term investment या लॉन्ग टर्म एक्सपेंडिचर जो आप करते हैं, जो जैसे फॉर एग्जांपल आपका कोई भी आपका मशीनरीज हैं, you talk about any kind of machineries, और यहां पर मशीनरी के टर्म्स में हम क्या बात कर रहे हैं, हमारी जो वॉर इक्विपमेंट्स हैं, जो हमारे इक्विपमेंट्स हैं, मशीनरीज हैं, they are the long term investment. ठीक है, और अगर हम रेवेन्यू की बात करते हैं तो जैसे फॉर एग्जांपल आपका सैलरी है, which do not create any kind of good, ठीक है, that do not create a lasting impact on the economy. तो अल्टीमेटली हम बात करें तो एक्सपेंडिचर दो तरीके से हो सकता है, आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर हो सकता है या फिर रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हो सकता है। कैपिटल एक्सपेंडिचर आपका लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट होता है, लॉन्ग टर्म एक्सपेंडिचर होता है, जिसकी वजह से आपको लॉन्ग टर्म उसके बेनिफिट्स रीप करने को दिखते हैं। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर वहीं पर अगर हम बात करते हैं तो ये शॉर्ट टर्म एक्सपेंडिचर होता है, जिसके आपके जो आ, हम एक तरीके से कह सकते हैं एसेट बिल्डिंग नहीं होती है, we do not have the asset building, तो एसेट बिल्डिंग नहीं हो पाती है। और यहां पर आप अगर देखते हैं तो जैसे फॉर एग्जांपल सैलरी है या फिर आपके पेंशन है, they are the part of revenue expenditure. और अगर हम कंप्लीट Defence expenditure की बात करते हैं, about 75% of the expenditure is revenue and only 25% is capital expenditure. अब यहां पर आप अगर देख रहे हैं तो अल्टीमेटली किस तरीके से सरकार इस चीज को कर सकती है कि आपका मॉडर्नाइजेशन करे, when 75% of the salary of the expenditure it is going to revenue head, आपका 75% जो आपका एक्सपेंडिचर कर रहे हैं वो आपका रेवेन्यू हेड को जा रहा है, तो सरकार किस तरीके से आपके वॉर मशीनरीज को आपका जो है अच्छे कर सकती है, आपको अच्छे इक्विपमेंट्स दे सकती है, नहीं दे पाएगी। तो अल्टीमेटली रीबैलेंस द एक्सपेंडिचर, ताकि ये आपका रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ये कम करके हम कैपिटल एक्सपेंडिचर को बढ़ा सके।
That is the objective of, that was the objective of Shekatkar Committee. इसके बाद फिर हम नेक्स्ट बात करते हैं, तो next is to review training, administrative and logistical establishment as per the best practices under Indian conditions. तो मैं मानता हूं यूएस की कंडीशंस अलग हो सकती हैं, फ्रांस की अलग हो सकती है, जर्मनी की अलग हो सकती है। All the countries they have the different conditions और all, all the countries they have the different requirements. हर एक देश के एक अलग कंट्री, अ, जो हमारी है उसके अपने अलग रिक्वायरमेंट्स होती हैं, अलग कंडीशंस होती हैं, और भारतीय जो आपकी कंडीशंस हैं, जो हमारे जो आ, फिलहाल की परिस्थितियां हैं, उनके अनुसार जो ट्रेनिंग है उसको बेहतर किया जाए। साथ ही साथ आपका जो प्रशासनिक और जो हमारे जो, अ, रख रखाव की सुविधाएं हैं उनको बेटर किया जाए। और आप जानते ही हैं इसके बारे में, अगर हम लॉजिस्टिकल एस्टैब्लिशमेंट की बात करते हैं तो आपको पता ही है कि now we are looking forward for the you know the private players who can manage the, uh, army based workshop. आपके आर्मी बेस्ड वर्कशॉप को आपके प्राइवेटाइजेशन, प्राइवेट हैंड्स में उसका जो मैनेजमेंट है वो मैनेजमेंट प्राइवेट हैंड्स में दिया जाना है। सो अल्टीमेटली उसके ऊपर भी मैंने एक सेशन लिया था, तो आपको पता ही होगा। सो अल्टीमेटली हम क्या कर रहे हैं, we are just looking forward the best practices जिसमें हमारी जो है ट्रेनिंग, एडमिनिस्ट्रेटिव और लॉजिस्टिकल रिक्वायरमेंट्स जो है वो आपके बेहतर मीट कर सके, we can meet them, uh, you know, uh, in the better way. ठीक है, इसके बाद फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं तो correct biasness of defence budget towards, uh, revenue expenditure. Ultimately जो मैंने अभी आपसे बात करी टू रीबैलेंस द एक्सपेंडिचर, और रीबैलेंस द एक्सपेंडिचर में हमें क्या करना है, we have to correct the biasness. जो हमारा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ज्यादा है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को कम करके हमें we have to lay more focus on the capital expenditure. Capital expenditure को हमको बढ़ाना होगा, तभी हम जो है हमारे जो आर्म फोर्सेज हैं उनमें रिफॉर्म्स ला सकते हैं। Then this committee, the Shekatkar Committee was set up in 2015 and it's later submitted its report in December 2016. 2016 में ये जो है आपकी इसने अपनी, अ, रिपोर्ट जो है वो आपको दी। ठीक है, तो अल्टीमेटली अगर हम यहाँ पर बात कर रहे हैं तो ये आपकी जो है Shekatkar Committee के बारे में था। Now will talk about the recommendation. अब हम इसकी रिकमेंडेशन के बारे में बात करेंगे, व्हाट आर द रिकमेंडेशंस। तो रिकमेंडेशंस की हम बात करते हैं तो, अ, जो है आप जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं एक बार आप जो है आप लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ शेयर भी करते रहे सेशन को, कीप शेयरिंग द सेशन, आप सेशन को शेयर करते रहे और लाइक भी करते रहे साथ साथ। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं रिकमेंडेशंस की। These are very important recommendations, ये काफी इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशंस है, आप यहाँ पर देखिएगा, दीज आर इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशंस। और like I said there are 99 recommendations जो कि आपकी मानी गई और जिनको एक phase wise, uh, we are implementing them. Phase में first phase, second phase, third phase, तो फेज वाइज हम जो है इन रिकमेंडेशंस को, जो अनुशंसाएं हैं इनको हम आपका, uh, जो है आपका we, we are you know, uh, आपका जो है इसको हम यूज कर रहे हैं या फिर इन रिकमेंडेशंस को मान रहे हैं। और इनमें हम देखते हैं कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशंस थी।
First one was to raise the retirement age of the jawans by 2 years to save significant amount on pension and training. तो अल्टीमेटली आपके जो जवान हैं, जवान जो आपके भर्ती किए जाते हैं उनकी जो एज है उसको 2 साल बढ़ाया जाना और 2 साल बढ़ाकर उसकी जो मिनिमम सर्विंग एज है दैट शुड बी 17 इयर्स, उसको जो है आपका 17 इयर्स करना। और इसकी वजह से हम क्या करेंगे, will be able to save maximum amount और significant amount on pension and training. जो पेंशन और ट्रेनिंग है उसको जो है आपका पेंशन और ट्रेनिंग दोनों पर आपका जो अमाउंट है जो हम खर्च कर रहे हैं, अगेन पेंशन और ट्रेनिंग पर हम क्या खर्च कर रहे हैं, it is the revenue expenditure. ठीक है, ये क्या है आपका रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। तो यहां से हम रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कम कर सकते हैं और उस रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को हम मूव कर सकते हैं इनटू कैपिटल एक्सपेंडिचर। उसके बाद next is optimizing non combat support in army. तो जब हम बात करते हैं आर्मी में तो, uh, you know we have the tooth to tail ratio. Tooth to tail ratio क्या होता है? It is basically tooth is, uh, you know the, the army और the, uh, you know the group of, और I will say the core of the army that is responsible for directly handling और directly getting into touch with the enemies. जो आपका डायरेक्टली आपका टच होता है, जो आपके बिल्कुल सीधा, अ, जो शत्रुओं के साथ लड़ते हैं वो आपका कॉम्बैट ग्रुप होता है। And then we have the non combat group which provide the support, which provide the support. ठीक है, तो, अ, ये जो आपका सपोर्ट जो है वो आपका प्रोवाइड किया जाता है। और यहां पर आप अगर देखते हैं तो, अ, नॉन कॉम्बैट सपोर्ट जो है उसको ऑप्टिमाइज करना, जो सप्लाई कोर है we have to optimize the supply corps, ordnance and engineers. ये हमारे क्या है, these are the you know these are the non combat group of the army. ये आपके डायरेक्टली कॉम्बैट में नहीं होते हैं और ये पीछे से सपोर्ट देते हैं। पीछे से सपोर्ट मतलब that they are the tail of the army. तो अल्टीमेटली जब हम यहां पर बात करें, when we are talking about this, so यहां पर आप देखेंगे तो इसको ऑप्टिमाइज किया जाना, that was one of the recommendation. Then also performance audit in the, uh, of the role of the non-combat organization, that whether they are performing in the best abilities, whether they are performing in the best abilities, क्या वो बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से उनका जो परफॉर्मेंस है, अगर हम उसको परफॉर्मेंस को देख रहे हैं, whether they are performing in the best of their ability, अपनी पूरी क्षमता के अनुसार वो अपना कार्य कर रहे हैं या नहीं, इसके लिए ऑडिट किया जाना और, आ, जो है इसको ऑडिट किया जाना, that is one of the recommendation. उसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं तो ऑप्टिमाइजिंग द सिग्नल कोर। अगर हमारे सिग्नल कोर है तो उसमें आपका रेडियो मॉनिटरिंग कंपनीज और बाकी जो जितनी भी आपकी कंपनीज है, अ, जो आपका जो पूरा ट्रैफिक कंट्रोलर है, सारी चीजें जो है उनको एक तरफ एक ही जगह पर हमको लेकर आना, so that we do not have the signal corps for each and every of the organisation. अभी आपका क्या है, हमारे signal corps for army it is different, then we have the signals in the same way we have the signal corps in, uh, navy also. आपका नेवी में भी सिग्नल्स है, then we have the signals in the, uh, air force also. तो अल्टीमेटली उनको हमको कंबाइन करना और एक सिंगल कोर में आपको जो है उनको, uh, एस्टैब्लिश करना, so that the complete thing can be taken care of. Then abolishing of the military farms and dairy farms. तो we have the military farms and dairy farms, इनको आपका जो है आपका अबॉलिश करना, and already 39 military farms have been closed, ये आपका ऑलरेडी मान, मानी जा चुकी है और 39 मिलिट्री फार्म्स को, डेयरी फार्म्स को हम ऑलरेडी क्लोज कर चुके हैं।
Next is closing of army postal establishment in peace units और पीस लोकेशंस। जो आपका आर्मी पोस्टल एस्टैब्लिशमेंट है उसको क्लोज कर देना पीस लोकेशंस में। Peace locations, there are two locations. आपका फील्ड लोकेशंस होती हैं जो कि आपका बिल्कुल बॉर्डर के समीप होती हैं और वहां पर लगातार आपका जो है फील्ड फॉर्मेशंस या फील्ड लोकेशंस की अगर हम बात करते हैं तो they are the you know battle areas. जो हमारे बैटल एरियाज होते हैं या फिर बिल्कुल क्लोज टू आर्मी पोस्ट होते हैं उनको हम जो है फील्ड लोकेशंस कहते हैं। वहीं पर कुछ पीस लोकेशंस होती हैं, जैसे for example Meerut is a cantonment but we are not near to the you know any border और एनीथिंग। तो अल्टीमेटली पीस लोकेशंस होती है जो कि आपका थोड़ा सा आउटसाइड या inside the country they are established. So जो पीस लोकेशंस है वहां पर आर्मी पोस्टल एस्टैब्लिशमेंट को क्लोज कर देना so that the you know the postal requirements they can be taken care of by the postal department. जो हमारा पोस्टल डिपार्टमेंट है वो वहां पर पीस लोकेशन में इजीली जो आर्मी इंफॉर्मेशन है या फिर जो आपके जो पोस्टल लेटर्स है उनको इजीली वहां पर प्रोवाइड करा सकते हैं। But yes we require postal establishment in field formation, क्योंकि वहां पर जो हमारी पोस्टल uh, जो आपका डिपार्टमेंट है उसकी पहुंच नहीं है, वो वहां तक नहीं पहुंच सकती है, तो इसलिए आपका फील्ड लोकेशंस में उनको जारी रखना, लेकिन जो पीस लोकेशंस है वहां पर पोस्टल एस्टैब्लिशमेंट को क्लोज कर देना। The downsizing of RVC or Remount Veterinary Corps, which is uh, which looks after the horses and mules. तो हमारे यहाँ पर जो आपके हॉर्सेस हैं या म्यूल्स हैं उनको उनको देखने का कार्य किसका है? रिमाउंट वेटनरी कोर का है, आरवीसी का है, और आरवीसी को डाउनसाइज करना, because now we are not using horses in the battles. So ultimately जो है आपका इसकी जो स्ट्रेंथ है उस स्ट्रेंथ को कम करना to you know to reduce the strength of the RVC, that was one of the recommendation. उसके बाद फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं, next is enhancement in standards of recruitment of clerical staff and drivers in the army. Army में जो भी हमारे जो क्लरिकल स्टाफ है और ड्राइवर्स है उनके रिक्रूटमेंट स्टैंडर्ड्स को बढ़ाना। Then abolition of 930 post, 9304 post in MES, Military Engineering Service, out of total 13,157 vacancies in basic and industrial staff. ये अभी uh, recently Rajnath Singh has uh, given a nod और he has cleared for abolishing of this post, और इसी वजह से अभी Shekatkar committee is into the news. इसी वजह से आपका जो है इंडियन न्यूज में जो है Shekatkar Committee दोबारा से रिसर्फेस कर रहा है, और this has been you know proposed by the Rajnath Singh that there will be abolition of 9304 post in the MES, Military Engineering Service. Military Engineering Service, it is basically responsible for construction works. जितना भी आपके कंस्ट्रक्शंस होते हैं, हाउसिंग कंस्ट्रक्शन है, उसका मेंटेनेंस है, वो सभी चीजें जो है एमईएस देखता है। That is looked after by the MES. And already we know that we are using lots of civilian, uh, I will say the civilian, uh, you know, uh, uh, the, the people, uh, the civilian companies into the, uh, you know, uh, into the construction part, uh, part. आपका जितना भी कंस्ट्रक्शन हो रहा है उसमें हम ऑलरेडी सिविलियंस को यूज कर रहे हैं। सो अल्टीमेटली ये आपका रिकमेंडेशन था कि unnecessarily we do not need to have lots of post in the MES, Military Engineering Service में। हम क्या कर सकते हैं, आपका जो है जो इन हाउस हमारे पास जो You know we have the arm forces personnels, हम उनको यूज कर सकते हैं, उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही साथ जो बाकी बची हुई चीजें हैं उनको हम टेंडर आउट कर सकते हैं, यानी कि उसके लिए हम जो है आपके टेंडर्स रिलीज कर सकते हैं और टेंडर रिलीज करने के बाद फिर हम उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, टेंडर रिलीज करने के बाद अल्टीमेटली हम जो है सिविलियन कॉन्ट्रैक्टर्स को एम्प्लॉय कर सकते हैं and we can employ civilian contractors जो हमारा ये कार्य कर सकते हैं और बहुत अच्छे से कर सकते हैं, बहुत एफिशिएंटली, एफिशिएंटली कर सकते हैं और इकोनॉमिकली कर सकते हैं। सो अल्टीमेटली जब हम यहां पर बात कर रहे हैं आपका, तो एमईएस के ये पोस्ट एबॉलिश कर दी गए और it is the recent, uh, you know, uh, acceptance of the recommendation, ये सबसे रिसेंट एक्सेप्टेंस है आपका रिकमेंडेशन की जो आपका Shekatkar Committee द्वारा दी गई। उसके बाद फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं तो work of MES that can be partly done by the departmentally employed staff, जो हमारे आर्म फोर्सेस पर्सनल है, and also other work can be outsource to the contractors, contractors को हम जो है आपका दे सकते हैं। <clears throat> Then apart from this NCC जो नेशनल कैडेट कोर है उसकी एफिशिएंसी को इंप्रूव करने की बात की गई and for this it was said that only retiring personnel they should be sent to NCC. National Cadet Corps में सिर्फ जो आपके जो पर्सनल है, जो डिफेंस पर्सनल है, जो आपके रिटायर होने वाले हैं, सिर्फ उनको भेजा जाना चाहिए। जो एक्टिव पर्सनल्स है they should not be, uh, sent to the NCC. साथ ही साथ NCC it could be run by the re-employed और एंड कॉन्ट्रैक्टेड एक्स सर्विस पर्सनल। तो एक्स सर्विसमैन जो है, जो आपके पहले फौज में रहे और अब फिलहाल वो रिटायर हो चुके हैं, उनको हम यूज कर सकते हैं for running the national cadet corps. National cadet corps को आगे सुचारू रूप से हम यूज करने के लिए हम उनकी सहायता ले सकते हैं। Also, this was the recommendation of Shekatkar Committee that NCC, it should be transferred to Human Resource Development Ministry. अभी एनसीसी जो है, it is under Ministry of Defence, it comes under, uh, Ministry of Defence, और Ministry of Defence से इसको ट्रांसफर किया जाना चाहिए to Human Resource Development Ministry, HRD Ministry में जो है इसको आपका, uh, ट्रांसफर किया जाना चाहिए। देन अगर हम बात करते हैं next, then tri service intelligence should be made. A tri service intelligence should be made, यानी कि आपका जो तीनों फोर्सेस है, हमारे पास मिलिट्री इंटेलिजेंस अलग है, आर्म फोर्सेस इंटेलिजेंस अलग है, we have the all intelligence units जो कि आपके तीनों फोर्सेस में है। अब तीनों फोर्सेस की इंटेलिजेंस को आप कंबाइन करके एक ट्राई सर्विस इंटेलिजेंस बनाइए जो पूरी आर्म फोर्सेस के इंटेलिजेंस को देखेगी, and that was the recommendation that was given by general Shekatkar committee. उसके बाद फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं तो there should be joint service war college. Joint services war college एक जो है, जैसे आपका आर्मी वॉर कॉलेज है, ठीक इसी तरीके से आपका on the basis of this we should have a joint services war college, जहां पर आपके तीनों सर्विसेज के आपके जो, अ, ऑफिसर्स हैं उनको मिड लेवल ट्रेनिंग दी जा सके। And here we will conduct the courses of 1 year for all the forces. आपके एक साल का जो है कोर्सेज प्रोवाइड किया जा सके और सभी आपके चाहे आर्मी, नेवी और एयरफोर्स, उन सभी के जो मिड लेवल ऑफिसर्स हैं, जैसे for example you know, uh, the major level officers, uh, जिनकी रैंक मेजर और, uh, इक्विवेलेंट होती है, उन लोगों को ट्रेनिंग दी जा सके, because they will be conducting and they will be cooperating among themselves. Alright, जब हमारी वॉर ऑपरेशंस होते हैं तो वॉर ऑपरेशन में ऐसा नहीं है आर्मी अलग लड़ रही है, नेवी अलग लड़ रही है और एयरफोर्स अलग लड़ रही है। So there has to be a cooperation among all the three forces. तीनों फोर्सेस के बीच में कॉपरेशन होना चाहिए और इसके लिए जरूरी है कि जितने भी ऑफिसर्स हैं उनकी ट्रेनिंग एक साथ की जा सके और उनकी ट्रेनिंग जो है वो एक साथ हो। साथ ही साथ like uh, Parul said, yes, this was the recommendation of the General Shekatkar Committee that Chief of Defense Staff, जो कि अभी जनरल बिपिन रावत है, Chief of Defense Staff जो है उनको अपॉइंट किया जाए ताकि he can serve as single service organization and he can integrate the fighting units. जितने भी आपके फाइटिंग यूनिट्स है उनको इंटीग्रेट किया जा सके और जितने भी आपके सर्विस ऑर्गेनाइजेशंस है उनको हम ऑर्गेनाइज कर सके, उनको ट्रांसफॉर्म कर सके into the you know below the same roof. Ultimately that was the idea. और चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की पोस्ट जो है वो ऑलरेडी जो है आपका uh, ये आपका हो चुकी है, ठीक है। इसके बाद फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं तो then chief of defence staff, he is a four star general who will be head of the department of military. जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ है, he is four star general और अभी फिलहाल we know that first chief of defence staff is General Bipin Rawat. He will head Department of Military Affairs and also he will be principal military advisor to Defense Minister on all service matters. तो आपके जो डिफेंस मिनिस्टर है उनको उनके जो है आपके मिलिट्री एडवाइजर ये रहेंगे और मिलिट्री uh, एडवाइजर पहले जो आपकी एडवाइस है on the on the military issues that was given by all the respective chief of staff. जितने भी आपके चीफ ऑफ स्टाफ हैं, चाहे वो आर्मी स्टाफ है, चाहे एयरफोर्स स्टाफ है, चाहे वो नेवल स्टाफ है, वो सभी अपनी एडवाइस, अपनी सलाह मशवरा जो है वो डिफेंस मिनिस्टर को देते थे। अब भी, भी वो देते रहेंगे, लेकिन ही will be, जो आपके चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ है, he will be the single spokesperson जो आपके डायरेक्टली आपके डिफेंस मिनिस्टर के साथ आपकी कोई भी सर्विस मैटर पर he can give the advice और the defence minister he can take the advice from the chief of defence staff. इसके बाद नेक्स्ट हम अगर बात करते हैं तो we have to devise an integrated war approach, integrated war approach for the complete army, navy and air force. और इसके लिए जरूरी है that all the 17 separate commands they have to be created into the three integrated commands. इनको जो है हमको आपका थ्री इंटीग्रेटेड कमांड्स में इनको हमें क्रिएट करना होगा। तो आपके 17 सेपरेट कमांड्स हैं, we have the different commands for army, navy या फिर एयरफोर्स। तीनों के लिए हमारे जो है आपके जो है अलग-अलग कमांड्स हैं और अलग-अलग कमांड्स को हमें क्रिएट करना है into three integrated commands. Yes, I can see the comments. Alright, I can see the comments, but I will come to you later on. जब हमारा सेशन एंड होगा उस समय पर मैं आपको आपसे बात करूंगा। ऑलराइट, तो आपके जो भी चीजें हैं ultimately you know that I will take care at the end of the session. Alright Kartik, तो यहां पर आप देख रहे हैं तो आपका थ्री इंटीग्रेटेड कमांड्स जो है वो थ्री इंटीग्रेटेड कमांड्स ये आपकी क्रिएट किए जाएं। That was the recommendation of the general Shekatkar committee. ये आपकी और You know probably theatre commands के ऊपर हम एक और सेशन ला सकते हैं, ठीक है। अगर आप लोगों को आज का सेशन समझ में आया होगा और आप लोग लाइक कर रहे हैं सेशन को, आप अगर आपको जो है ये आपको समझ में आ रहा है, so ultimately we can, you know we can provide such kind of sessions आपको, और इस तरीके के सेशंस हम प्रोवाइड करा सकते हैं। थिएटर कमांड्स कौन-कौन सी कमांड्स होंगी, किस तरीके से उन कमांड्स का एस्टैब्लिशमेंट होगा, इसके ऊपर हम एक और सेशन जो है वो प्लान कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं तो roll on budget for defence, roll on budget for defence, जैसे कि मैंने आपको बोला रोल ऑन बजट जो है ये आपका क्रिएट किया जाना चाहिए। रोल ऑन बजट मैंने आपको बताया था कि जब आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर वो आपका खत्म हो जाता है, अनस्पेंट होता है, तो अनस्पेंट होने के बाद उसको सरेंडर करना पड़ता है। We have to surrender the unspent capital budget. जो भी आपका बजट, अ, रिलीज होता है, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपको बताया 100 करोड़ रुपए आपको दिए गए for the modernisation of defence forces, लेकिन उसमें से आपने केवल 50 करोड़ यूज किया तो आपको 50 करोड़ फिर आपको सरेंडर करना पड़ता है at the end of the financial year. Roll on defence budget में क्या होगा कि वो 50 crore that will be rolled on to the next budget, वो आपका नेक्स्ट बजट के साथ इंक्रीज हो जाएगा और फिर आपके पास एज सच आपके पास ज्यादा बजट होगा, so that you can put forward for the capital requirements. जितने भी हमारे कैपिटल रिक्वायरमेंट्स हैं, capital again asset building, capital क्या होता है, capital is asset building requirements. जो आपका एसेट बिल्डिंग होती है उनको हम कैपिटल रिक्वायरमेंट्स कहते हैं। तो आपका जो है कैपिटल रिक्वायरमेंट्स जो है ये आपके आगे रोल ऑन बजट्स की तरीके से, अ, अल्टीमेटली हम जो है इससे हम और ज्यादा अच्छे से हम अपना जो है कैपिटल बिल्डअप कर सकते हैं। Then the general Shekatkar committee recommended that there should be spike in defence budget. जो आपका डिफेंस बजट है उसको इंक्रीज किया जाना चाहिए and up to 3% of GDP that should be spend for the, uh, defence budget. आपका जो डिफेंस बजट वो कम से कम आपका 3% ऑफ जीडीपी होना चाहिए। And it also focused on tooth to tail ratio. Tooth मैंने आपको बताया, tooth they are the fighting arms, जो आपका फाइटिंग आर्म्स होती हैं, they are the fighting arms. And साथ ही साथ अगर हम बात कर रहे हैं tail, it is the services, आपका सर्विसेज होती हैं। तो जो आपका फाइटिंग आर्म्स और सर्विसेज है इनके बीच में जो रेशियो है इसको बढ़ाया जाना चाहिए। दैट मीन सर्विसेज को कम करके हमें फाइटिंग आर्म्स को बढ़ाना है, फाइटिंग आर्म्स को इंक्रीज करना है। So ultimately that was the focus of the general Shekatkar committee. तो, अ, ये जो अगर हम बात कर रहे हैं तो these this was all in today's session. And साथ ही साथ मैं आपको बताता चलूं कि आपका CDS सेकंड का हमने सेकंड बैच हमने, अ, लॉन्च कर दिया है। We have launch the second batch of the, uh, uh, you know CDS second 2020, जिसमें आपको 120 डे स्टडी प्लान मिलता है, कंप्लीट स्टडी प्लान मिलता है एंड आपको 300 प्लस लाइव क्लासेस दी जाएंगी, 250 प्लस पीडीएफ दिए जाएंगे, 6500 प्लस प्रैक्टिस क्वेश्चन मिलेंगे एंड 30 मॉक टेस्ट मिलेंगे with additional module of stage 1 in SSB. The classes will be bilingual, दोनों ही भाषाओं में आपकी क्लासेस जो है वो ली जाती है। Quiz will be in Hindi and English and study material will also be in Hindi and English. Course will be taught by expert faculties. मुझे आप सभी लोग जानते हैं, my name is Bhanwar Singh Sirohi, I am ex NDA 115 course और मेरे साथ शरद मुदगल सर।
Amandeep Bhatti sir, Naveen Iyer sir, Nishant Kapoor sir हमारे साथ शामिल हैं। और साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं कि आपका जो gradeup लर्निंग ऐप है, it has been featured into top apps of competitive exam preparation. Thank you for so much love and affection, जो आपने हमें प्यार दिया है और हमें मोहब्बत दी है, उसके लिए थैंक यू वेरी मच। ठीक है, तो अब आप अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। Now you can ask your questions. और इस टॉपिक का इंपॉर्टेंस क्या है? इस टॉपिक का इंपॉर्टेंस ये है बेटा, यू नो अल्टीमेटली अगर हम बात करें इस टॉपिक की, तो इसका इंपॉर्टेंस ये है अभिषेक मेहरा की मेहता कि ये अल्टीमेटली आपका अभी मैंने जैसा आपको बताया डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने अभी आपके 9300 पोस्ट जो है एमएएस की वो खत्म कर दी। तो ultimately Shekatkar committee is into the news आपका करंट इवेंट्स में। साथ ही साथ डिफेंस के लिए अगर आप जा रहे हैं तो आप अगर for example you are going for SSB, आप एसएसबी के लिए जा रहे हैं तो हो सकता है आपको लेक्चरेट टॉपिक मिल जाए, हो सकता है आपको जो आर्म फोर्सेस रिफॉर्म्स के ऊपर जीडी का टॉपिक मिल जाए, तो it will help you ultimately if you are defence aspirant. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट इवेंट का टॉपिक है जो कि आपको आगे आने वाले सेशंस में, चाहे वो एसएसबी है चाहे वो आपका रिटन एग्जामिनेशन है, वहां पर हेल्प करेगा। That is the importance of this session. ठीक है, Uh, लेकिन कहां पर है रिटन या एसएसबी? uh, जैसे मैंने आपको बताया दोनों में ही आपको इसका इंपॉर्टेंस इंपॉर्टेंस जो है वो आपको मिलेगा। This is first class sir, thank you very much Bhavna, I am happy to have you on board. ठीक है, and when is our next class? Next class will be at two o'clock. ठीक है, दो बजे, uh, ठीक दो बजे मैं आपके सामने पॉलिटी के कुछ क्वेश्चंस लेकर आ रहा हूं यूट्यूब पर, और पॉलिटी के कुछ क्वेश्चंस अब डिस्कस करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है उनको डिस्कस करेंगे। तो दो बजे मेरे साथ लाइव रहिएगा। ठीक है, और last year our defence expenditure was among the top three countries. Yes Ankit, that is true. ठीक है, and I think CDS should be, uh, be 5 star and he should get the rank equivalent to cabinet minister. The motto of CDS is first among the equals are not good as there is no democracy in military. Uh, Karthik, ultimately, you know, uh, yes, there is no democracy in military. I know that there is no democracy in military, but still, you know, when we talk about the military, the chain of command, ultimately, if, uh, you know, chief of defense staff, if he is, uh, अगर हम बात करें, he is the senior most of the all the, uh, three chiefs or three, uh, three of the chiefs that are there. So ultimately he will have the seniority, uh, factor that will be there. So there is no need for any 5 star rank, ठीक है. And ultimately अगर 4 star rank, 5 star rank आप जानते हैं, 5 star rank जो है it is equivalent to field marshal, और वो रैंक जो है वो आपका एक्सेप्शनल कंडीशंस में दी जाती है. That is only under, under exceptional conditions that 5 star rank is, uh, made available to any of the generals. Alright. And SSB के टॉपिक्स, uh, सब हंसो, एसएसबी के टॉपिक्स, यस, एसएसबी के टॉपिक में आपका जो है ये इंक्लूड किया जा सकता है। Alright, it, it can happen that it may be asked in your SSB. ठीक है, and, uh, please bring one session on joint commands. बिल्कुल Ankit, I am just seeing whether you will like the session और नॉट, क्योंकि मैं देख रहा हूं अभी लाइक्स बहुत कम है, तो I will see if there will be more likes, और अगर लाइक्स बढ़ते हैं तो अल्टीमेटली बिल्कुल हम जो है आपका सेशन प्लान करेंगे जिसमें आपका जो है, uh, will take the session on the integrated, uh, जो आपके जो कमांड्स हैं, जॉइंट कमांड्स हैं, थिएटर कमांड्स हैं, उसके ऊपर भी हम सेशन प्लान कर रहे हैं। ऑलराइट, एंड, uh, Gradeup topic at 4 PM आज जो है आपका will have the you know topic at 4 PM तो मेरे को नहीं पता है, लेकिन अभी दो बजे, ठीक दो बजे will have the polity previous year question papers आपका डिस्कस करेंगे पॉलिटी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को। दो बजे आप लोग लाइव रहिएगा gradeup के चैनल पर, ठीक है। And, uh, hello sir, this is for the first time attending this and, uh, I am in third year BTech. Sir, I am confused how to start preparing for CDS and I am determined, uh, for it. Alright Sakshi, तो आप अभी से आप अपना प्रिपरेशन शुरू कर सकते हैं because in the fourth year you will be able to give the CDS and because you are in BTech so you have other entries also. For example you have university entry scheme जो आप दे सकते हैं, साथ ही साथ आप उसके साथ साथ आप जो है टेक्निकल एंट्री स्कीम भी आप टीजीसी भी दे सकते हैं। ऑलराइट, तो you have both the entries that are all three entries that are you know, uh, जो आपके लिए, uh, आपके जो है आपका आपको देती है भारत से, uh, भारतीय जो सशस्त्र सेनाएँ हैं उसमें आपको ये तीनों एंट्रीज के थ्रू आप एंटर कर सकते हैं। CDS के लिए आप अभी से प्रिपेयर करेंगे तो दैट विल बी बेटर, क्योंकि फोर्थ, uh, जो आपका एग्जाम है, fourth semester, uh, sorry fourth year जो है, तब आप एग्जाम दे सकते हैं। और अगर आप आज से प्रिपेयर्ड है so ultimately you will excel in your examination, ठीक है। तो बिल्कुल आप आज से प्रिपेयर कर सकते हैं Sakshi Yadav, and I am happy कि आप जो है आप हमारे साथ जो है जुड़े हैं। और इसके लिए आप सबसे पहले यही करें कि आप अभी फिलहाल जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स जो है उनको आप स्टडी करें ताकि आपको ये पता लगे कि आपको पढ़ना क्या है, और उसके बाद फिर आप एनसीईआरटीज को गो थ्रू करें। Please go through the NCERTs and also, uh, you can be on the platform of Gradeup. We have the CDS second 2020 जो हम कोर्स लेकर आए हैं, आप उसमें भी एनरोल कर सकते हैं so that your basics and your you know आप, आप सभी जानते हैं जो नींव होती है वो सबसे इंपॉर्टेंट होती है, तो आपकी जो नींव है वो रखी जा सके और उसके बाद फिर आप जो है आगे बेटर प्रिपरेशन कर सके। तो you can also enroll on the, uh, classroom study with gradeup, और आप हमारे जो CDS सेकेंड 2020 है उसका जो हमारा सेकेंड बैच है उसमें आप एनरोल कर सकते हैं। Alright, and, uh, alright Karthik, I think we should work, uh, uh, on that very hard to compare with China. Yes, Karthik, of course, you know, uh, China has the resources, but we are, you know, we are, we still lack on, uh, lots of the resources. So yes, we have to work hard. All right. And, uh, role of president and army chief is finished. No, president will still be the commander in chief of the armed forces. All right. And, uh, all right, so that was all in today's session. Thank you very much. और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को समझ में आया होगा और जो आपके Shekatkar Committee की रिफॉर्म्स है आप इनको याद रखेंगे। And it is, you know, it is very much necessary कि आज की डेट में हम अपनी Armed Forces को रिफॉर्म करें so that it can match the best of the armed forces in the world. So that was all in today's session. Thank you very much for watching me live. Uh, thank you very much. Bye bye, take care and Jai Hind.